हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने रिजल्ट जारी कर दिया है, यानी कि इस लॉकडाउन के चलते हुए विद्यार्थियों को एक बड़ा तोहफा दिया है। तो आपको बता दें, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने टोटल सात प्रेस नोट जारी किए गए हैं, जिसमें कि handloom inspector, salt inspector, mechanic diesel engine और वायरमैन, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिकल और mechanical refrigerator and air conditioner और PTI का रिजल्ट जारी किया गया है। और इन सभी प्रेस नोट पे हम अलग-अलग बात करेंगे और आपको बता दें ये सभी प्रेस नोट आज की डेट में जारी किए गए हैं। और दोस्तों सबसे पहले प्रेस नोट पे अगर बात करें तो यहाँ पे दे रखा है उद्योग विभाग के लिए हाथ करघा निरीक्षण सीधी भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। टोटल छह पदों पर यह भर्ती की गई थी और इनका एग्जाम आयोजित किया गया था बाईस बारह दो हज़ार उन्नीस को। और दोस्तों आपको बता दें इनका अभी तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए विभाग ने टोटल डेढ़ गुना विद्यार्थियों को सम्मिलित किया गया है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के बाद में इसका अंतिम रिजल्ट जारी किया जाएगा। और उसके बाद में अगर हम मेरिट पे बात करें कि इसकी कितनी कट ऑफ मेरिट रही है तो आपको बता दें कि जनरल के लिए 70% रही है और ओबीसी के लिए 66% रही है। उसके बाद में हम अगले प्रेस नोट पे बात करते हैं जो कि PTI 2018 finally selected candidate PTI grade third के लिए है और ये भर्ती टोटल 4500 पदों पर आयोजित की गई थी और इसका आवेदन ऑनलाइन तरीके से 16/7/2019 को मांगा गया था। और दोस्तों आपको बता दें इसकी क्या मेरिट रही है वो भी हम इसके अंदर बात करते हैं। अगर PTI की मेरिट की बात करें तो यहाँ पे जनरल में रही है दो सौ उनतीस और एससी की रही है 128 और एसटी की रही है 50 और ओबीसी की रही है 203। उसके बाद में अगले प्रेस नोट पे बात करते हैं जिसमें कि कनिष्ठ अनुदेशक वायरमैन सीधी भर्ती 2018 का परिणाम जारी कर दिया है। इसका ऑनलाइन एग्जाम हुआ था चौबीस बारह दो हज़ार उन्नीस को और इसमें भी विद्यार्थियों को डेढ़ गुना लिया गया है, यानी कि अभी तक इसका भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद में इनका फाइनल कट ऑफ मेरिट जारी की जाएगी। तो दोस्तों आपको बता दें कनिष्ठ अनुदेशक वायरमैन की मेरिट जनरल की बात करें तो वहाँ पे 75 रही है और एससी की बात करें तो वहाँ पे बासठ रही है और एसटी की बात करें तो वहाँ पे छप्पन रही है और उसके बाद में अगर ओबीसी की बात करें तो वहाँ पे रही है 73। तो दोस्तों आपको बता दें कनिष्ठ अनुदेशक वायरमैन भर्ती के लिए जैसे कि यहाँ पे एक नोट दे रखा है और आपको बता दें कनिष्ठ अनुदेशक वायरमैन भर्ती में टोटल प्राप्तांक 150 थे और इन 150 को 70% स्केल पर लिया जाएगा और बाकी जो 30% अंक है वो CITS में प्राप्त अंकों के ऊपर 30% वेटेज दिया जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए अगर आपके पास में CITS का सर्टिफिकेट है उसके आधार पर आपको 30% वेटेज मिलेगा।
उसके बाद में हम अगले प्रेस नोट पे बात करते हैं, जिसमें दे रखा है कनिष्ठ अनुदेशक mechanical refrigerator and air conditioner सीधी भर्ती 2018 का परिणाम जारी हो चुका है और ये भर्ती भी चौबीस बारह दो हज़ार उन्नीस को आयोजित की गई थी और इसके अंदर भी डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को लिया गया है और अभी तक इन विद्यार्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के बाद में इसका अंतिम मेरिट जारी की जाएगी। और अगर कट ऑफ की बात करें, अगर कट ऑफ की बात करें तो इसकी जनरल की रही है 65 और एससी की रही है 62 और उसके बाद में ओबीसी की रही यहाँ पे 61 और डब्ल्यूएस की रही है 16। तो दोस्तों आपको बता दें इस भर्ती के अंदर भी CITS का 30% वेटेज दिया जाएगा। और उसके बाद में अगले प्रेस नोट पे बात करते हैं जो कि है कनिष्ठ अनुदेशक मैकेनिकल डीजल इंजन सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का परिणाम जारी हो चुका है और इसका भी एग्जाम हुआ था तेईस बारह दो हज़ार उन्नीस को और इसके अंदर भी विद्यार्थियों को डेढ़ गुना विद्यार्थियों को सम्मिलित किया गया है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में इसका अंतिम मेरिट जारी किया जाएगा। और उसके बाद में इसकी कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ दे रखी है जनरल के अंदर 76 और एससी के अंदर दे रखी है 68 और एसटी के अंदर 49। उसके बाद में इस भर्ती के अंदर भी CITS सर्टिफिकेट के आधार पर आपको 30% वेटेज दिया जाएगा। उसके बाद में अगले प्रेस नोट पे बात करते हैं जिसमें दरकार कनिष्ठ अनुदेशक इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिकल सीधी भर्ती 2018 का परिणाम जारी हो चुका है और इसका भी एग्जाम हुआ था तेईस बारह दो हज़ार उन्नीस को और इसके अंदर भी विद्यार्थियों को डेढ़ गुना लिया गया है और अभी तक इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में इसकी अंतिम मेरिट जारी की जाएगी। और उसके बाद में इसकी अगर कट ऑफ की बात करें तो जनरल की रही है 69 और एससी की रही है 49 और एसटी की रही है 54 और अगर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की रही है यहाँ पे 57। उसके बाद में दोस्तों आपको बता दें इसके अंदर भी CITS के सर्टिफिकेट के आधार पर आपको 30% वेटेज दिया जाएगा। और उसके बाद में अगले प्रेस नोट पे बात करते हैं जिसमें दरकार है उद्योग विभाग के लिए लवण निरीक्षण सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का परिणाम जारी हो चुका है और ये भर्ती बाईस बारह दो हज़ार उन्नीस को आयोजित की गई थी। तो दोस्तों अगर आपका राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड भर्ती के अंदर अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो ITI theory and practical की तरफ से आपको ढेर सारी बधाई हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हम जैसे ही न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो सबसे पहले आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगी। जय हिंद, जय भारत।